प्रटिक जानकारी के लिए देनिक जागर्ती चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में वेल आइकोन को दबाना मत बुरिए। प्रटिक जानकारी के लिए लेकिन आवेदन से पहले इस बर्टिक पत्र हैं या नहीं है। और अंतिम चर्ण रहेगा नियूपती। इस बर्टिक की प्रिकरिया में सक्से पहले दोस्तों बात आती है मैं तवपूर तिथियां यानि कि विभिन चर्णू की जो तिथियां हैं उनकी जानकारी आप कहां से प्राप्त रहे। तिथियू की स्ताई जानकारी के लिए आपको आवेदन से लेकर परिणाम तक मत्य प्रदेश वेवसाइट परिक्षा बोल्ड की आधिकारिक वेवसाइट पी इबी डोट एमपी डोट जी ओवी डोट इन पर नजर रखनी चाहिए ताकि किसी भी जोखिम की संबावना से बचाजास के क्योंकि बोड तिथियू में फेर बदल का अधिकार रखता है अगला चरण है पत्तरता मांदन यानि की उमिद्वार की नागरिक्ता क्या होनी चाहिए उसकी आयू सिमा कितनी होनी चाहिए और सेक्षणिक योगेता सबसे पहले हम बात करते हैं नागरिक्ता क एक उमिद्वार को या तो बात का नागरिक होना चाहिए या शिक्कम की परजा होना चाहिए या बारती मूल का कोई ऐसा विक्ती होना चाहिए तो बात में स्ताई रूप से बसने के अभिप्राय से पाकिस्टान से आया हो या फिर नेपाल की या बारत इस्तित किसी पुर् प्रतेश की परजा ओना चाहिए और उप्रोग से सम्मंदित दस्तावेज परस्तु करना आवसेख है एगला विशे है आयू सिमा ब्यार्ति की आयू सिमा की गणना परति की चालू वरस की एक जन्वरी यानि वर्तवान वरस को 18 वरस से कम एम 33 वरस से अधिक नहीं ओनी चाहि या पिर पुरानी परनाली से आयर सेकेंड वी प्रिक्सिया होते हिन करना चाहिए पत्तरता मांदंड का अगला चेन है सार्रिक मांदंड एमपी जेल प्रहरी बर्ति के इच्छुक उमीदवारों के लिए सार्रिक मांदंड इस परकार है पुरूस अभ्यार्थी के लिए 165 सेंटीमेटर उचाई होनी चाहिए और बिना सिना फुलाए 13 सेंटीमेटर उना चाहिए मैल्या अभ्यार्थी के लिए 108 सेंटीमेटर उचाई होनी चाहिए और पत्तरता मांदंड पर हम पहले ही एक इडियो बना चुके जिसमें विस्तरिक जानकारी दी गई है तो अधिक जानकारी के लिए आप उसको अपना माध्यम बना सकते हैं अगला चैन्ड है आवेदन कैसे करें दोस्तों जब भी बोड़ दवारा इस बरती की गोशना की जाती है तो सबसे पहला चैन रहता है आप आवेदन कैसे करें सबसे पहले व्यापम की अधिकारिक मेशाइट www.nic टोट इन पर जाएं मुख्य प्रष्ट पर अपनी भासा अंग्रेजी या इंदी आप सुन सकते हैं ओनलाइन फारम अपनी पात्तरता और व्यगप्ति के अनुसार जेल प्रहरी पर कलिक करें व्यगप्ति को डाउनलोड करें और निर्थेसों को ध्यान से पड़ें सुन न अपनी आलिया तश्वीर और अस्ताक्षर की प्रतियां या अन्य विगप्ति के अनुसार आवसे दस्तावेज अपलोड करें आवेदन परने के बाद पुने जाचे और 3P को ठीक करें अब आवेदन को सब्मीट करें अब अपनी स्रेड़ी के आदार पर आवेदन सुलक का बुपतान करें जो कि आपको रूल बुप में मिल जाएगा कार्ड या ओनलाइन बैंक की आप मत दे अपना सकते हैं अंच में बविशे के संद्रब के लिए आवेदन और सुलक का प्रेंट आउट आप अवसे लेले आवेदन के बाद अगला चन है पैट्रेन और सिलेबस इस विशे पर भी हम पहले एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें विश्तरिक जानकारी दी गई है यदि आप विश्तरिक जानकारी चाहते हैं तो उनके मादम से प्राप्ते कर सकते हैं पैट्रेन और सिलेबस एमपी विवसाइक प्रिक्षा मेंड़ दोवारा ली जाने वाली जैन प्रेरी लिखित प्रिक्षा में वस्तुमिष्ट परकार के सो पर्षन सो अंकों के होंगे यानी परतेग पर्षन एक अंक का होगा वेद दो गंटे के अवद दिका केवल एक ए परिष्ट परसंग का सहीवथ रंकित करने पर एक दिया जाएगा और रेनात्म को मुल्यंका नहीं किया जाएगा यानि यदि आप किसी पर्षन का गल्थ देते हैं तो उसका कोई यंक नहीं काटा जाएगा अगला विशे रहेगा प्रवेस प्रिक्षा के लिए प्रवेस प्रिक्षा में सामिन हो सकते हैं यहां द्यान रखने की दोस्तों एक बात है प्रवेश पत्र जारी होने के उखात किसी तरह का त्रूटी सुधार नहीं किया जाएगा और किसी भी प्रकार की त्रूटी दस्तिकोचर होने पर पीईबी ओनलाइन आवेश पत्र को रद निरस्त परिवर्टित करने का अधिकार शुरिक्षित रखता है पीईबी की वेवसाइट पर दो भागों में उपलब परशन पत्र कराये जाएंगे जिसमें परशन बाग में आवेश प्रिक्षा का नाम रोलंबर और प्रिक्षा के प्रिक्षा के दोरान ही विक्षक के समकक्स अभ्यार्ति को प्रवेश पत्र के निर्दारित इस्तान पर अस्ताक्सर बायात के अंगुठे का निशान तथा असलिपी काले बाल पॉइंट पैन से अंकित करनी होगी परवेश पत्र पर्थक से डाग दवारा प्रेशित नहीं किया जाएंगे किसी भी उम्मिद्वार को अगला वी से है सारीक परवेश पत्र के लिए शिमिती दवारा सारीक नाप जोख में उपिपाए गए उम्मिद्वारों का सारीक परवेश पत्र के लिया जाएगा जो इस परकार होगा गोला फैक पुर्षों के लिए 20 फिट गोले कवजन 7.260 kg महिलाओं के लिए 16 फिट गोला फैक नहीं गोले का वजन रहेगा चार किलोग्राम और बुद्पुर वुषैनिक और ओमगाड के लिए 15 फिट और गोले का वजन रहेगा 7.260 kg और यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों यदि दोड में क्वालिफाई कोई उम्मिद्वार नहीं करता है तो उससे गोला फेकने में बाग लेने नहीं दिया जाएगा और सारिक परविणता प्रिक्षा केवल क्वालिफाईंग सवरूप में होगी इसमें कोई प परदर्शन मुल्यांकन से ऐसन पूष्ट रहने पर चैन सिमिति के समकत से ततकाल अपील की जाएगी जो उसका वीडियो कवरेज देखकर निराकर्ण करेगी किसी भी इस्तिति में उम्मिद्वार को दूसरी बारह उसर परतार नहीं किया जाएगा शारिक प्रविणता टे अंपी प्रेरी बर्ति के लिए जेल मुख्याले सतर पर गठी चिमिति दवारा दीती अचड में सारीक नाप जोख हुए सारीक प्रविणता टेस्ट की कारवाई संपन करने के उपरांत इसमें सफल उम्मिद्वारों की सुची ब्यापम को उपलत कराई जाएगी अब्याथं की, आईउ के आदार पर आपसी सहवरिष्टा निर्धारित की जाएगी आयू में वरिश्ट अभ्यार्थी को नदना zur साथा आयू में व्रिष्ट अभ्यार्थी को वरीद्था दी जाएगी अब बात आती अभ्यार्थी की स्वीद्य के लिए उख्लब्ध होगी नियम कुष्ट का के अध्यायू में उलेखित नियमों के आधार पर P.E.B. दवारा अभ्यार्ति को प्रविण ये सुच्ची तियार की जाएगी। भी P.E.B. की वेवसाइट पर अपलोड की जाएगी। अनुपू चरित्र पाए जाने वाले चैन सुची में स्ताम पाने वाले उम्मिद्वार के विशे में ही नियुक्ति पर विचार किया जाएगा। अनुपू चरित्र प्रिक्षन कराया जाएगा। कर सकते हैं जैसे इस बर्ति का विष्टरित पतरता मांदंड क्या है और इस बर्ति से का विष्टरित पैट्रेन और सिलेबस क्या है तो उनके मार्जम से भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अन्य जानकारियों के लिए आप देनिक जागर्ती चैनल की ओफिसेल वेव साइट पर आकर भी पढ़ सकते हैं और यदि आपने अमारा यूटूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो आप सभी से भी नमर नेवेदन है इसको सस्क्राइब चर लीजिए ताके आपको समय समय पर करियर और सिच्छा से समय जानकारियां प्राफ पर उती रहें इस वीड में एक और नई जानकारी के साथ उपस्तित होंगे तर तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जया हिंद जया बाद